इधर उत्रपदेश के हरदोई में उस वक्त बवाल हो गया जब कड़नी सेना के राष्ट्रिया द्यक्ष वीर पताप सिंग मलावा के समर्थत पुलिस वालों से बिढ़ गया और उन पर पत्राब शुरू कर दिया। जैसे ही पुलिस ने उन्हें हटाने की कोशिश की उन लोगों ने पुलिस पर पत्राब शुरू कर दिया। जैसे निकलते देख पुलिस ने उपद्रवियों को खदेंडने के लिए उन पर आंसू गैस के गोले दागने शुरू कर दिया। इस बार पुलिस के आक्शन की वज़े से उपद्रवियों के बीच भगदर मच गए। ये पूरा बवाल इसलिए हुआ क्योंकि पिछले महिने की 30 तारीख को बारवी में पढ़ने वाले युवराज नाम के लड़के की गोली मार कर हत्या कर दी गई थी। इस मामले में पुलिस ने चार आरोपियों को गिरफतार भी कर लिया था। लेकिन कड़नी सेना के राष्ट्री अध्यक्ष वीर प्रताप सिंग मलावा आरोपियों के घरों पर बुल्डोजर चलवानी की मांग करते हुए धरने पर बैढ़ गये। लेकिन धरने पर बैढ़ने से पहले उन्होंने युवराज के घरोवालों से मुलाकात की थी। उस लड़के के घरोवालों ने ये आरोप लगाया कि बीजेपी को वोट देने से नाराज आरोपियों ने उसकी हत्या कर दी। गरवालों ने ये भी दावा किया कि उन आरोपियों ने उसे पहले भी जान से मारने की धमकी दी थी लेकिन किसी ने ये नहीं सोचा था कि आरोपियों उसकी गोली मार कर हत्या कर देंगे युगराज के घरवालों से मुलाकात के बाद करणी सेना के राष्ट्री अध्यक्ष वीर पताप सिंग अपने कारेकरताओं के साथ आरोपियों के खिलाव कड़ी कारवाई की मांग को लेकर धरने पर बैठ गए यूबी के हट्चारों को हालाद समालने के लिए वहां बड़ी संख्या में पुलिस के जवान तैनात नजर आए इस दोरान पुलिस के अधिकारियों ने उनसे धरना खत्म करने के अपील की लेकिन जब वो नहीं माने तो पुलिस ने उन पर एक्शन ले लिया पुलिस ने सडक पर बैठे करणी सेना के अध्यक्ष वीर पुताप सिंग समेत कई लोगों को हिरासत में ले लिया आरोप है कि इसी बाद से नाराज करणी सेना के कारेकरताओं ने पुलिस पर पत्राव शुरू कर दिया आलांकि बाद में पुलिस ने बवाल कर रहे लोगों को वहां से खदेर दिया इस बवाल की वज़े से पूरे इलाके में तनाव फैल गया मामले की गंभीरता को देखते हुए प्रशासन ने इलाके में बड़ी संख्या में पुलिस के जवानों को तैनात कर दिया ताकि वक्त रहते किसी भी तरह के हलाद से निप्टा जा सके झाल